नमस्ते, मैं हूँ शशि हरमुख और आप सबका इस चैनल पर स्वागत है। आ, आज का ये जो सेटअप है आई होप आपको ठीक लग रहा होगा, क्योंकि मेरा ट्राईपॉड टूट गया और मैंने अपने फ़ोन को इसकी मदद से बड़ी मुश्किल से अपने टेबल में टिकाया हुआ है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जब तक से अच्छे से सेट है फ़ोन तब तक से हो जाना चाहिए। आ, आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि कुंडलिनी जागरण से पहले आ, एक साधक के व्यक्तित्व में किस प्रकार के बदलाव होते हैं। इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा उद्देश्य ये है कि आप समझें कि ध्यान से व्यक्तित्व का बदलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ज़्यादातर साधक ध्यान से फ़ायदा इसलिए नहीं ले पाते हैं क्योंकि वो अपने बदलाव को रोकते हैं, खुद बदलने के लिए मानसिक रूप से तैयार नहीं होते। तो इस वजह से मैंने आज का ये वीडियो विशेष बनाया हुआ है ताकि आपको समझ आए कि आप जब ध्यान करेंगे ना तो आपके व्यक्तित्व में बदलाव स्वाभाविक रूप से होने लगेगा और आपको उसका विरोध नहीं करना है, उसको बदलते बदलने देना है, ठीक है। तो आपको वो बदलाव और अच्छे से समझ आए इसलिए मैंने आज का ये वीडियो डिज़ाइन किया है। इसके लिए मैंने एक फ़्लो चार्ट बनाया है, आप देख लीजिए। इसका फ़ोटो खींच के इसका स्क्रीनशॉट मैं वीडियो के आगे मैं दे दूंगी। आप वीडियो को अच्छे से पॉज करिए, है ना, और वहाँ पे आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए कि क्या लिखा हुआ है। तो हम शुरू करते हैं कि ये जो मैंने लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है स्त्री, जो स्त्री में गुण होते हैं उनको मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, कुछ गुणों को ले लिया, और यहाँ पे मैंने लिखा है पुरुष और उनमें पाए जाने वाले कुछ गुणों को मैंने ले लिया। ये जो गुण होते हैं ना, ये हमारे बचपन से हमारे अंदर बीज पड़ते चले जाते हैं, हमारे वातावरण की वजह से, हमारे सामाजिक परिस्थिति की वजह से, और घर में हमारे बड़े बूढ़े जो हमको सिखाते हैं या हम अपने अपने एक्सपीरियंस से जो सीखते जाते हैं, ये सब चीज़ बचपन से हमारे मन में छपते चले जाते हैं। इस तरीके का व्यवहार जो है वो स्त्री को करना चाहिए और इस तरीके का व्यवहार जो है वो एक पुरुष को करना चाहिए, यही शोभा देता है, वगैरह वगैरह चीज़ें हम बचपन से सीखते चले जाते हैं, है ना। तो आपको करना ये है कि कुंडली कुंडलिनी जागरण से पहले आपको इस फ्रेमवर्क से बाहर आना है। कुंडल कुंडलिनी जागरण से पहले आपको समझना होगा कि आपका जो ये व्यवहार का जो फ्रेमवर्क है, जिस भी प्रकार के आप बिहेवियर वाले हो, है ना, चाहे स्त्री हो या पुरुष, ये आउटर आपके अंदर भरा गया है, बाहर की परिस्थितियों से आपके अंदर भरा गया है, और आपको उसकी सच्चाई को जानना है और उसको अपनी मुक्ति के लिए प्रयोग करना है। इसको मैं एग्ज़ाम्पल के हिसाब से बता, एग्ज़ाम्पल के द्वारा आपको समझाने का प्रयास करती हूँ।
देखिए, जैसे स्त्री को बचपन से बहुत जन्म घुट्टी की तरह पिलाया जाता है ये बात कि स्त्री की सुंदरता उसकी कोमलता में है, उसकी सहन सहनशीलता में है, स्त्री को मृदुभाषी तो होना ही चाहिए, स्त्री को कठोर नहीं होना चाहिए, वगैरह वगैरह चीज़ हमको सिखाई जाती है। और स्त्रियाँ इस बात का प्रयोग अपना शोषण करने के लिए करती हैं। अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसका विरोध नहीं कर पाती हैं और उनको ये लगता है कि विरोध करने का मतलब है अपने गुणों के विपरीत जाना, मतलब कोई चीज़ गलत करना, है ना। तो इस वजह से दृढ़ता स्त्रियों में नहीं आती। जैसे कि मैंने एक और बार एग्जाम्पल दिया था, जैसे कि सहनशीलता का उदाहरण दिया था कि एक स्त्री सहनशीलता का उपयोग अगर वो अपने कमज़ोरियों को छुपाने के लिए, अपने साथ हो रहे अन्याय को छुपाने के लिए करती है, तो ये उसका गुण नहीं है, ये उसके लिए दुर्गुण होगा। आपको सहनशीलता का प्रयोग करना है बुराई से लड़ने के लिए, उस रास्ते पर चलने में आने वाली कठिनाइयों को बर्दाश्त करने के लिए। इसलिए आपको सहनशीलता का उपयोग करना है ताकि आप मुक्त हो सकें, है ना, अपने बंधनों से, अपनी पीड़ा से, अपने इस दुख दुखदाई जीवन से मुक्त हो सके। लेकिन हमें जो भी गुण दिए गए हैं, चाहे स्त्री हो या पुरुष, हम उसका प्रयोग करते हैं अपने बंधन को मजबूत करने के लिए, अपने बंधनों को और कड़े से हमारे ऊपर you know बांधने के लिए। जैसे पुरुष पुरुष का जो बचपन से अगर आप देखोगे तो इस तरीके की कंडीशनिंग होती है। जैसे छोटे छोटे बच्चों के लिए भी आप देखोगे तो उनको घर में ये स्वाभाविक रूप से उनके दिमाग में ये बात आ जाती है कि मुझे अपनी बहन को कंट्रोल करना है। मैंने छोटे छोटी उम्र के लड़कों को अपनी बहन को कंट्रोल करते देखा है। एक दस ग्यारह साल का लड़का अपने छः सात साल की बहन को बोलता है कि ये क्या काजल लगा के घूम रही है, चल मुँह धो के आ, ठीक है। और एक एक और लड़का जो ट्वेल्थ क्लास में था, वो अपनी बहन को जो कि टेंथ क्लास में है, एक शादी के रिसेप्शन में पाँच दस लोगों के बीच में ये बोलता है कि ये लट निकाल के क्यों घूम रही है, कैसे कंघी कर ली है, छी अच्छा नहीं दिख रहा है, चोटी करके आ, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल से मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि हमारी परवरिश ऐसी होती है ना बचपन से लड़की और लड़के की, है ना, कि वो एक लड़का जो है एक कंट्रोलिंग बिहेवियर वाला निकलता है, उसको सब चीज़ कंट्रोल करना है। अब खासकर अपने जीवन में आ रही या पहले से मौजूद स्त्रियों को कंट्रोल करने का, परिस्थितियों को कंट्रोल करने का, सब कुछ मेरे हिसाब से होना चाहिए, इस भावना के साथ लड़के बड़े होते हैं। और दूसरी तरफ जब लड़कियों को देखोगे तो उनको बार-बार ये सिखाया जाता है कि तुमको दूसरों की सेवा करनी है। सेवा बुरा काम नहीं है, लेकिन अपना शोषण करते हुए सेवा करना ये ज़रूर बुरा काम है, ठीक है। जब आप खुद ही गुलाम हो तो आप किसी और की सेवा कैसे कर सकते हो? उसको गुलामी कहेंगे, उसको सेवा करना नहीं बोलते। अगर आप स्वतंत्र हो, एक स्त्री अगर स्वतंत्र है, किसी के ऊपर निर्भर नहीं है, ना ही आर्थिक रूप से, ना ही भावनात्मक रूप से, किसी भी प्रकार से किसी के ऊपर निर्भर नहीं है। और तब अगर वो किसी की सेवा करे तब उसको सेवा कहा जाएगा, और अगर वो किसी पर निर्भर है, है ना, गुलामी कहा जाएगा उसको, ठीक है, परतंत्र है, तो उसको ना सेवा नहीं कहते हैं। आप इसका फ़र्क अच्छे से समझ लो। ये जो चीज़ें मैं बिहेवियर बता रही हूँ ना, आपको सुनने में लगेगा ये बहुत छोटी चीज़ें हैं, ये बहुत सामान्य चीज़ें हैं, ये हम सबके घरों में होता है या ज़्यादातर घरों में होता है। मैं ज़्यादातर घरों की बात कर रही हूँ, ठीक है। मुट्ठी भर घर ऐसे जहाँ ऐसा बिहेवियर नहीं होता, बहुत अच्छी बात है, ठीक है, वेरी गुड, लेकिन ज़्यादातर घरों में जो होता है मैं उसकी बात कर रही हूँ, है ना। तो हमें पता नहीं चलता कि हमारे डीपली रूटेड जो हमारे बिहेवियर हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, और आपको ये समझना होगा, है ना। इस लड़कियों को, छोटी-छोटी बच्चियों को ये सिखाया जाता है अपने भाई को खाना निकालना, उस भाई के लिए खाना निकालना, उसके लिए थाली सजाना और उसको परोसना। देन जब भाई खाना खा लेगा, वो हाथ धो लेगा थाली में, तो उस थाली को ले जाके सिंक में रखना, ये सब चीज़ छोटी-छोटी बच्चियों को सिखाया जाता है, है ना। घर में कोई चीज़ पहले आ रही है तो इवन छोटी बच्चियों को भी सिखाया जाता है पहले घर के बड़े खाएंगे या पुरुष खाएंगे स्पेशली, या उसका भाई खाएगा। तो इक्वल ट्रीटमेंट लड़की और लड़के के साथ में घरों में नहीं किया जाता। तो इस हिसाब से आ, और क्या होता है, बाहर आने जाने में डिफरेंट ट्रीट करना, टाइम में डिफरेंट ट्रीट करना, कौन सी पढ़ाई करनी है कौन सी नहीं, कौन सा सब्जेक्ट चुनना है, इसमें डिफरेंट ट्रीटमेंट ट्रीट करना, है ना। और अगर हायर एजुकेशन के लिए है तो लड़की को भेजना है या नहीं, इस इसके लिए भी बहुत प्रपंच होता है, मैं आपको बता रही हूँ। तो ओवरऑल छोटे-छोटे बच्चों के दिमाग में ये बातें, ये अलगाव जो विचारधारा है, अल, अलग-अलग वाली विचारधारा है, ये भरी जाती है। तो लड़कियाँ ये सोचते हुए बड़ी होती हैं सबकॉन्शियसली कि मेरा जीवन इसमें है, मेरे जीवन की सफलता इसमें है कि मैं किसी और की सेवा कर लूँ, मैं कोमल रहूँ, मैं सुंदर रहूँ, मैं आकर्षक रहूँ, ताकि मैं अपने पति के लिए हमेशा हमेशा क्या बोलते हैं उसको, डिज़ायरेबल रहूँ, है ना। तो वो पूरा ध्यान अपना इसमें लगा देती है। और एक पुरुष को ये सिखाया जाता है बचपन से कि तू घर का लाडला है, तू घर का बेटा है, तेरे ऊपर जिम्मेदारी है, परिवार को संभालना है, परिवार को लेके चलना है, तुझे ऊंची पढ़ाई करनी है, तुझे ऊंची नौकरी अपने लिए लगानी है ताकि तू परिवार का भरण पोषण कर सके। तो ये जो जिम्मेदारियों का कंधा, जिम्मेदारियों का जो बोझ है, ये दोनों के कंधे पे डाला जाता है, लड़की और लड़के दोनों के कंधे पे डाला जाता है। और बाद में क्या होता है, लड़के हर तरीके से अपने लाइफ में जो कुछ भी होता है उसे कंट्रोल करना चाहते हैं।
बहन को कंट्रोल करते हैं, फिर गर्लफ्रेंड को कंट्रोल करेंगे, फिर बीवी को कंट्रोल करेंगे, फिर बेटी को कंट्रोल करेंगे, कुछ किस्सों में अपने माँ को भी कंट्रोल करते हैं घर में, है ना। तो ये सारी चीज़ें कंट्रोलिंग बिहेवियर की वजह से पुरुष जो है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है और स्त्री जो है अपने आप को कंट्रोल करने देती है दूसरों को, इसकी वजह से स्त्री भी बहुत ज़्यादा दुख में है। ये चीज़ें बहुत नॉर्मल लग रही होंगी जो मैं बता रही हूँ, मैं फिर से बता देती हूँ, पर ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो आपको ना इस छवि से बाहर आना है, स्त्री और पुरुष दोनों को ये इस छवि से बाहर आना है। आप बस स्त्री नहीं हैं, ठीक है, और आप बस पुरुष नहीं हैं, आपको इस छवि से बाहर आना है। आप एक मनुष्य हो, आप एक आ, क्या बोलते हैं, कॉन्शियस चेतना हो, ठीक है। तो आपको इससे बाहर आना है। ये स्त्री और पुरुष के जो छवि है, जो फ्रेम है, जो ढांचा है जिसमें आप ढल चुके हो, इससे आपको बाहर आना है। एक स्त्री अपने गुणों को, जो भी उस प्रकृति ने उसको गुण दिए हैं, देखिए ये मैं लिखी हूँ यहाँ पे, जो प्रकृति ने स्त्रियों को जो गुण दिए हैं, इन गुणों का स्त्री जो है अपने लिए बंधन कड़े करने में काम लेती है। ये सारे जो गुण हैं, ठीक है, ये सहनशीलता का मैंने उदाहरण दिया, ये समर्पण, समर्पण स्त्री गलत चीज़ों के लिए करती है, उन लोगों के लिए करती है जो उनके जीवन में दुख लेके आ रहे हैं, जो उनको कंट्रोल करना चाहते हैं, ठीक है। मैंने ये देखा है कि एक स्त्री अपने पति के लिए समर्पित हो जाती है, है ना, वो पति जो उसको मारता पीटता है, जो शराबी है, जो घर में बिल्कुल भी ठीक से घर के पालन पोषण में या रहन सहन में ध्यान नहीं देता, स्त्रियां ऐसों के लिए समर्पित हो जाती हैं। जबकि आपको समर्पण का गुण ईश्वर के लिए प्रयोग करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि समर्पण का गुण बहुत कीमती गुण है और सब नहीं कर पाते हैं, लेकिन स्त्रियों को ये बहुत ही सरलता से प्राप्त होता है। समझ रहे हो आप लोग मैं क्या कह रही हूँ? बचपन की कंडीशनिंग हमारी ऐसी होती है स्त्रियों की कि उनको समर्पित रहने के लिए ट्रेन किया जाता है। तो आपको जो गुण दिए गए हैं उसको आप अब तक अपने पतन के लिए उपयोग कर रहे थे, अपने बंधन को कड़े करने के लिए उपयोग कर रहे थे, अब आप उसका उपयोग करिए अपने बंधनों को खोलने के लिए, ठीक है। समझ रहे हो मैं क्या कह रही हूँ? नहीं समझ आ रहा है तो फिर से बैकवर्ड जाके फिर से आप आइए और फिर से सुनिए और समझिए। ये जो समर्पण का जो गुण है ये बहुत रेयर गुण होता है, बहुत मुश्किल होती है बहुत बड़े-बड़े ज्ञानियों को समर्पण करने में, और आपको इजीली अवेलेबल है, इजी है आपके लिए, स्त्रियों के लिए समर्पित होना। तो आप इस समर्पण को सबसे बड़ी शक्ति के लिए प्रयोग कीजिए, सबसे बड़ी शक्ति के सामने समर्पित हो जाइए, ठीक है, अपनी मुक्ति के लिए इसका प्रयोग कीजिए। सेम चीज़ विनम्रता, अभिव्यक्ति, संवेदनशीलता, ये सारे गुण जो हैं ये भक्ति के लिए बहुत ही सूटेबल गुण हैं, ठीक है। भक्ति में ये सारे गुण का उपयोग करिए और मुक्त हो जाइए।
ये सारे गुण आप मुक्ति के लिए उपयोग करिए, ठीक है। सेम चीज़ मैं पुरुष को कह रही हूँ। पुरुष में जो ये गुण होते हैं, बल का गुण, आप बल का कहाँ प्रयोग करते हो? आप बल का प्रयोग करते हो अपने से कम ताकतवर के ऊपर छा जाने के लिए, उस पर रौब झाड़ने के लिए, उसके ज़िंदगी का मालिक बन बैठने के लिए। तो आप यहाँ गलत जगह क्यों अपने बल का प्रयोग करते हो? हुँ? बल, शारीरिक जो गतिविधियाँ हैं आपकी, उसका प्रयोग आप अपने अहंकार को बढ़ाने के लिए कर रहे हो। वहाँ पे ना करके आप अपने शारीरिक जो गुण हैं, जो शारीरिक क्षमता है, उसका उपयोग अपनी मुक्ति के लिए करिए, ठीक है। आप में जो गुण है साहस का, स्वतंत्रता का, स्वच्छंदता का, ठीक है, नेतृत्व क्षमता है, और क्या क्या लिखा है मैंने यहाँ पे देख लीजिए, दृढ़ता है, कठोरता है। तो आपका जो गुण है ना, आप बहुत सूटेबल है ध्यान करने के लिए, है ना, कि आप क-, बहुत समय तक कठोरता से, दृढ़ता से बैठ सकते हो ध्यान की मुद्रा में, ठीक है, आ, निश्चय कर सकते हो, नेतृत्व कर सकते हो। तो ये सारे गुण का जो है आप उपयोग करिए अपनी मुक्ति के लिए। अब मैं थोड़ा सा आगे बढ़ती हूँ। जब आप ये सारे गुण अपने जो है समझोगे और इसे मुक्ति के लिए उपयोग करोगे तो आप में चेंजेस आते हैं। वो चेंजेस क्या होते हैं? स्त्री जो है, स्त्री जो है इसके सारे गुण मुक्ति के लिए तो उपयोग करती ही है, साथ ही उसमें पुरुष के भी गुण आने लगते हैं। स्त्रियों में जब वो मुक्ति की ओर बढ़ती है, ठीक है, कुंडलिनी की ओर जब वो बढ़ती है, तो स्त्रियों में नेतृत्व करने की क्षमता, अपने फाइनेंस को खुद पैदा करने की क्षमता, अपने भावनात्मक रूप से अपने आप को मजबूत करने की क्षमता, भावनात्मक रूप से किसी के ऊपर डिपेंड ना होने की का गुण, ये सब चीज़ डेवलप होते जाता है। आ, तुरंत निर्णय लेना, आ, किसी चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा इमोशनल ना होना, आ, और क्या कहते हैं, लीड करना, ये सारे जो पुरुष के जो गुण होते हैं ना, ये उस महिला में आने लगते हैं। सेम वे में पुरुषों में, पुरुषों को आपको पता है बचपन से सिखाया जाता है, आ, कुछ प्रचलित कोट्स जैसे आ, मर्द को दर्द नहीं होता, अरे, आ, अरे लड़की जैसा रोता है, वगैरह वगैरह। मतलब आपको स्त्री के गुण को कमज़ोरी की तरह सिखाया जाता है कि ये गुण तो कमज़ोरी की निशानी है, ठीक है। इसलिए पुरुष को अपने आप को अभिव्यक्त करने में प्रॉब्लम होती है, अपने भावनाओं के साथ कनेक्ट होने में प्रॉब्लम होती है, या वो उससे दूर ही भागते हैं, एक हद तक दूरी बना के रखते हैं। तो आपको ना इसको, इसमें डीप जाना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप नहीं जाओगे, अपने भावनात्मक स्तर को आप अगर ठीक नहीं करोगे, भावनाओं में अगर आप डुबकी नहीं लगाओगे, तो आप ये नहीं देख पाओगे कि मन में क्या चल रहा है।
तो मन में जो चल रहा है उसको जब तक आप नहीं देख पाओगे, पुरुषों के लिए बोल रही हूँ, तो मन की सफाई आप कैसे करोगे? हम्म? तो आपके लिए बहुत बड़ी बाधा होती है भावनात्मकता। तो पुरुष में जब जो गुण हैं वो बदलने लगेंगे, जब पुरुष कुंडलिनी की ओर जाने लगेगा तो पुरुष के जो गुण हैं वो बदलने लगते हैं, उसमें विनम्रता का गुण आने लगता है, दया, भावनाओं को समझने की कला, ठीक है, संवेदनशीलता, ये सारी जो गुण हैं ये पुरुष में डेवलप होने लगता है। इसका मतलब ये नहीं है कि पुरुष स्त्री बन गया, और इसका मतलब ये नहीं होता कि स्त्री पुरुष बन गई, नहीं, इसका मतलब ये है कि आप अब तक अधूरे थे, अब आप पूर्णता की ओर जा रहे हो। एक बार और बोल रही हूँ, अभी तक आप अधूरे थे, अब आप गुणों को समझ रहे हो, उसका प्रयोग कर रहे हो, मुक्ति के लिए उपयोग कर रहे हो, और अब आप सिर्फ स्त्री के फ्रेम में नहीं हो, सिर्फ पुरुष के फ्रेम में नहीं हो, अब आप स्त्री और पुरुष के फ्रेम से बाहर आ गए हो और पूर्णता की ओर जा रहे हो। तो कुंडलिनी जागरण के भाषा में अगर मैं बोलूँ, है ना, कुंडलिनी जागरण की भाषा में अगर मैं बोलूँ तो एक स्त्री में कुंडलिनी जो है एक पुरुष की शक्ति होती है और एक पुरुष में कुंडलिनी जो है वो स्त्री की शक्ति होती है। तो पुरुष में देवी का जागरण होता है और स्त्री में देवता का जागरण होता है, ठीक है। मैं इसको अपनी भाषा में बोल रही हूँ, लेकिन हाँ ये सही है, ठीक है। और उसके बाद में कुंडलिनी जागरण के लिए आपको पूर्ण होना पड़ेगा, ठीक है। अब जब आप पूर्णता को या कुंडलिनी कुंडलिनी जागरण को प्राप्त करोगे तो उसके बाद आपको पूर्णता को भी छोड़ के शून्यता की ओर जाना होगा ईश्वर प्राप्ति के लिए। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में यही बता रही थी कि कुंडलिनी जागरण में व्यक्तित्व में कैसे बदलाव होते हैं, कैसे उनका माइंडसेट चेंज होता है, कैसे उनका बिहेवियर चेंज होता है। मैं आपको यहाँ पे ये समझाना चाहती थी ताकि जब आपके अंदर बदलाव होना तो आप उसको रोके ना, ठीक है। ध्यान को अपना काम करने दीजिए, ठीक है। और ये कुंडलिनी जागरण ना सिर्फ ध्यान करने से जागृत नहीं होता, आप भक्ति मार्ग से भी जागृत कर सकते हो, आप ज्ञान मार्ग से भी जागृत कर सकते हो, और अध्यात्म के जितने और दूसरे भी जितने भी रास्ते हैं, किसी भी रास्ते पर चल के आप इस जगह पूर्णता तक पहुंच सकते हो। हाँ, इस पूर्णता को हम ध्यान की भाषा में कुंडलिनी बोलते हैं, ये ये चीज़ है, ठीक है। तो ये जो बिहेवियरल चेंज है ना, जो ये आपको किसी और मार्ग से चलने पे भी आप अपने आप ही चेंज हो जाते हो, है ना। तो आपको चेंज होना है, क्योंकि जो लोग चेंज नहीं होते वो आध्यात्म में आगे नहीं बढ़ सकते। आध्यात्म पूरी तरीके से अपने आपने जो बाहर का झूठ ओढ़ के रखा है उसको हटाने का नाम है।
ठीक है। तो आप जब हटाओगे तो चेंज तो होगे ना। आप जब देखोगे कि जो चीज़ एक्स्ट्रा है, जो चीज़ गलत है, जो चीज़ सही नहीं है या मुक्ति में बाधक है, वो सब चीज़ आप हटाओगे तभी आप चेंज होगे, है ना। उसी चेंज के बारे में मैं बात कर रही हूँ। तो पूर्णता को जब आप छोड़ोगे तब आप शून्यता में जाओगे, लेकिन शून्यता में जाने से पहले आपको पूर्ण होना ज़रूरी है। और इसको आप ये भी बोल सकते हो, ये अविद्या है, ये विद्या है, है ना। तो अविद्या से हटने के लिए, ठीक है, आपने विद्या तक की जर्नी पूरी की, अविद्या से हटने के लिए आपने विद्या को ग्रहण किया, अविद्या से हटने के लिए आपने विद्या को आ, समझने की कोशिश की। अब अविद्या हट गई, अब आपको विद्या भी हटाना है शून्य होने से पहले। अब चोरों से आप निपट चुके हो, अब चोरों का खतरा नहीं है, तो अब पहरेदार को भी हटा दीजिए, पहरेदार का काम ही क्या रहा, ठीक है। तो आपको ये चीज़ अभी समझ में नहीं आ रही है तो प्लीज़ इसको मत समझिए, लेकिन हाँ ये चीज़ ज़रूर आप, आप में ये व्यक्तित्व में ये चीज़ ज़रूर बदलाव होगा अगर आप कुंडलिनी तक पहुँचते हैं तो, ठीक है। इस बदलाव से आप गुजरेंगे ही गुजरेंगे, ठीक है। तो इस टॉपिक से रिलेटेड अब आपको कोई भी डाउट हो तो आप इस कमेंट सेक्शन में, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे प्रश्न करके पूछ सकते हैं, ठीक है। और, और भी कोई डाउट हो अध्यात्म के क्षेत्र का या पर्सनल जो भी डाउट हो, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।